Hello my dear students, welcome to my legal code e learning again. I am Ashu R Lawania. देखिए आज हम डिस्कस करने वाले हैं हमेशा की तरह वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक, और इस टॉपिक का नाम है No Confidence Motion. इसे हिंदी में बोलते हैं अविश्वास प्रस्ताव। पॉलिटी का ये बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है। इसके बारे में जितना भी स्टैटिक एंड डायनामिक पोर्शन है हमेशा की तरह मैं आपको बिल्कुल क्लियर करा दूंगा। बस बने रहिए इस छोटे से वीडियो में till the end for maximum benefit. तो सबसे पहले देखते हैं outlines we will discuss about. देखिए इसमें हम बात करेंगे No Confidence Motion क्या है, मतलब कि अविश्वास प्रस्ताव क्या है। इसके अलावा संवैधानिक दृष्टिकोण से इसके क्या-क्या प्रावधान हैं, इसके क्या-क्या प्रोविजंस हैं और इसमें क्या-क्या शर्तें दी हुई हैं। अगर मान लीजिए No Confidence Motion को लाना है तो उसको मूव करने के तरीके क्या हैं, और इस टॉपिक के बारे में मैं आज क्यों डिस्कस कर रहा हूं, ये क्यों सुर्खियों में है, इसके बारे में भी चर्चा करेंगे। And finally the most important section of whole video, prelims and mains hints, मतलब कि यूपीएससी या स्टेट सिविल सर्विस के जो भी एस्पिरेंट्स हैं उनके लिए क्या-क्या प्रोबेबल क्वेश्चंस हो सकते हैं आज के No Confidence Motion वाले टॉपिक से। तो इसके लिए बने रहिए टिल the end. Start करते हैं आज का टॉपिक, No Confidence Motion, अविश्वास प्रस्ताव। देखिए होता क्या है, आपको पता होगा कि हर राज्य में एक सरकार होती है जिसके कि एमएलए लेजिस्लेटिव असेंबली, मतलब कि उस राज्य की विधानसभा में बैठते हैं। तो वहां पर पूरे राज्य पर जो शासन चलाया जाता है तो वो चलाया जाता है मंत्रियों के समूह से, जिसे हम कैबिनेट या काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स कहते हैं, हिंदी में मंत्रिपरिषद। ठीक है, तो ये याद रखिएगा कि जो मंत्रिपरिषद होती है, जो मंत्रियों का समूह होता है, वह कलेक्टिवली मतलब कि सामूहिक रूप से विधानसभा के प्रति उत्तरदायी होता है। मतलब कि उनके जितने भी काम हैं उनसे संबंधित उनको क्वेश्चंस पूछे जाएंगे विधानसभा में अपोजिशन लीडर्स वगैरह के द्वारा, और उनको हर सवाल का जवाब देना पड़ेगा। पहली बात। दूसरी बात यह है कि जब उस सरकार और उस मंत्रिपरिषद को ऑफिस से हटाना हो, खत्म करना हो, तब उनको हटाने के लिए लाया जाता है No Confidence Motion, मतलब कि अविश्वास प्रस्ताव। इसका सिंपली मतलब यह होता है कि वह यह दिखाना चाहते हैं कि राज्य में उस सरकार ने और उसकी मंत्रिपरिषद ने विश्वास खो दिया है और जनता नहीं चाहती कि वो अब सरकार चलाएं। अब देखते हैं कि Samvidhaan इस बारे में क्या कहता है। देखिए article 75 of constitution of India, अनुच्छेद 75 में कहा गया है कि जो भी काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स यूनियन में, यहां पर केंद्र की बात चल रही है, जो मंत्रिपरिषद होगी वह उत्तरदायी होगी सामूहिक रूप से किसके प्रति, लोकसभा के प्रति। और सिमिलरली इसी की तरह राज्य में जो मंत्रिपरिषद होगी राज्य की, वह सामूहिक रूप से उत्तरदायी होगी राज्य की विधानसभा के प्रति। Article 164 of the constitution of India. तो ये तो हो गया ओवरव्यू। अब बात करते हैं, देखिए लोकसभा हो या राज्य की विधानसभा हो, यहां से जब मिनिस्ट्री को हटाने की बात चलती है कि किस तरीके से मिनिस्ट्री को हटाया जाए, तो इसके लिए लाया जाता है अविश्वास प्रस्ताव। जनरली ये अपोजिशन लीडर लेके आते हैं जो सरकार के विपक्ष में बैठे होते हैं। और एक बात जरूर याद रखिएगा, रूल 198 ऑफ लोकसभा यही स्पेसिफाई करता है, मतलब कि यही बताता है कि एक अविश्वास प्रस्ताव लाने का क्या प्रोसीजर होगा। अब इसकी कुछ शर्तें भी होती हैं। शर्त बिल्कुल सिंपल है। अगर केंद्र की बात करें तो लोकसभा, राज्य की बात करें तो विधानसभा, इन्हीं दो सदनों में इसका प्रस्ताव लाया जा सकता है। सिंपली आप ऐसे भी समझ सकते हैं कि जहां पर जनता द्वारा प्रत्यक्ष रूप से चुने हुए सदस्य बैठे होते हैं उसी सदन में इसे लाया जाता है, उच्च सदन में इसे नहीं लाया जा सकता। और ये किसके खिलाफ लाया जाता है? उस समय की गवर्नमेंट, मतलब कि सरकार और उसकी मंत्रिपरिषद के खिलाफ लाया जाता है। ये दो सिंपल सी शर्तें हैं, याद रखिएगा। आगे बढ़ते हैं। अब अविश्वास प्रस्ताव को जब भी लाने की बात की जाएगी तो इसको लाने का तरीका क्या है? तो सबसे पहले रूल 198 ऑफ लोकसभा मैंने बताया है। देखिए यहां पर लोकसभा लिखा है, लेकिन विधानसभा भी हो सकता है। सिमिलरली जैसे केंद्र में चलता है उसी तरीके से राज्य सरकार के खिलाफ राज्य में विधानसभा में चलता है। तो अपने आप कोरिलेट कर लीजिएगा। तो 198 रूल के हिसाब से लोकसभा में इसको इंट्रोड्यूस किया जा सकता है, इसको लाया जा सकता है। जब ये लाया जाता है तो इसको वहां के लोकसभा के स्पीकर के द्वारा पढ़ा जाता है और लोगों से पूछा जाता है कि कितने लोग इस पर डिस्कशन के लिए रेडी हैं। ठीक है, तो इसके लिए सबसे पहले शर्त होती है कम से कम 50 सदस्य, 50 सदस्य इस बात के फेवर में होने चाहिए कि हाँ इस पर डिस्कशन होना चाहिए। और जब ये फेवर मिल जाता है, 50 सदस्य सहमत हो जाते हैं इस मोशन को आगे लाने के लिए, तो 10 दिन के अंदर अंदर इस पर डिस्कशन होना जरूरी होता है और इसके लिए डेट दे दी जाती है कि उन 10 दिन के अंदर किस दिन इस पर डिस्कशन होगा। लेकिन अगर इस मोशन के लिए 50 सदस्य नहीं मिलते हैं जो इसको सपोर्ट कर रहे हों, तो ऐसे में इसे फेल्ड माना जाता है और सुबह 10 बजे से पहले पहले किसी एमपी को एक रिटन नोटिस इसके बारे में देना होगा कि इस पर चर्चा न की जाए, इसे फेल्ड माना जाएगा। अब मान लीजिए कि इसको सहमति मिल जाती है 50 सदस्यों की, तो इस पर अब क्या होगा, इस मोशन को आगे लाया जाएगा, इस पर वोटिंग कराई जाएगी। तो वोटिंग कैसे भी हो सकती है, ध्वनिमत से हो सकती है, मतदान के द्वारा हो सकती है, या सिमिलरली किसी और तरीके से भी हो सकती है। और अगर finally No Confidence Motion accept कर लिया जाता है या मेजॉरिटी से पास हो जाता है तो गवर्नमेंट को रिजाइन करना पड़ेगा। यहां तक कि ये पूरी No Confidence Motion के बारे में इंपॉर्टेंट पॉइंट्स मैंने बताए और आपको क्लियर समझ में भी आ गया होगा, बहुत अच्छे से मैंने बिल्कुल क्लियर कर दिया है। अब बात करेंगे कि No Confidence Motion का मुद्दा इस समय सुर्खियों में क्यों है, why I am discussing here. तो देखिए रिसेंटली हुआ क्या है कि हरियाणा की विधानसभा में एक No Confidence Motion मतलब कि अविश्वास प्रस्ताव लाया गया है भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के द्वारा। किसके खिलाफ? बीजेपी, जननायक जनता पार्टी की जो गठबंधन की सरकार चल रही है उसके खिलाफ। लेकिन यह अविश्वास प्रस्ताव फेल हो गया, डिफीट हो गया, क्योंकि इसके फेवर में पड़े थे 32 और इसके अगेंस्ट पड़े थे 55 वोट्स। तो इस तरीके से अविश्वास प्रस्ताव फेल हो गया। और जब अविश्वास प्रस्ताव फेल हो गया इसका मतलब क्या है कि सरकार को रिजाइन करने की जरूरत नहीं है। अब आपसे कोई भी No Confidence Motion के बारे में पूछेगा तो आपके सामने ऐसा कोई भी क्वेश्चन नहीं होगा जिसका आंसर आपके पास नहीं हो।
अब बात करते हैं the most important prelims and mains hints. देखिए, आपको No Confidence Motion के बारे में पता होना चाहिए, इसका प्रोसीजर क्या होता है इसे लाने का, इसके बारे में भी पता होना चाहिए। क्या राज्यसभा में लाया जा सकता है No Confidence Motion? आंसर है नो, ये मैंने पहले ही डिस्कस किया था। Majority needed to pass, simply इसको पास होने के लिए मेजॉरिटी चाहिए होती है और यहां पर आपके लिए जरूरी हो जाता है आर्टिकल 75 and article 164 of constitution of India. आपने अगर लेक्चर पूरा देखा होगा तो आपको बिल्कुल क्लियर समझ में आ गया होगा, आपने आंसर भी कर दिया होगा। एंड यहां पर एक क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है, censure motion and No Confidence Motion, ये दो अलग-अलग तरीके के प्रस्ताव होते हैं, तो इनके बारे में डिफरेंशिएट करना भी आपको आना चाहिए। तो ये था everything about No Confidence Motion. अगले वीडियो में मिलते हैं किसी नए हॉट टॉपिक के साथ, लेकिन आप इन सारे वीडियोस को फॉलो कीजिए और आप इनकी अच्छे तरीके से इनको रिवाइज कीजिए, ये आपके बहुत काम आने वाले हैं। वीडियोस को लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और शेयर भी कीजिए। सब्सक्राइब कीजिए my legal code e learning. Thanks, good luck and bye bye.